सिनेमाज और मूवी थियेटर्स में मिलने वाले चीज पॉपकॉर्ण और बटर पॉपकॉर्ण आज हम बनाएंगे वो भी सिर्फ पाँच मिनिट में पॉपकॉर्ण बनाने के लिए आप एक कडाई में डाले ओईल इसी के साथ बटर आप चाहें तो बटर की कौन्टिटी अपने हिसाब से थोड़ी और जाधा कर सकते हैं आप ध्यान रखें हमेशा सिर्फ बटर में नहीं पकाएं क्योंकि वो जल सकता है तो थोड़ा ओईल आप जरूर डालें तो ये मैं ले रही हूँ मकई के दाने कौन आपको ये किसी भी शॉप में एजिली मिल जाएंगे अब इसी के साथ आप इसमें डालें नमक और ब्लैक पेपर पाउडर अब आप इस सब को अच्छे से मिक्स करें आप ध्यान रखें जो मैं कड़ाई ले रही हूँ ये काफी बड़ी है अगर आपकी कड़ाई छोटी है तो आप जो मकई के दाने है वो कम डालें वरना सारे आपके इसली पॉप नहीं हो पाएंगे तो ये आपकी कड़ाई के साइस पे डिपेंड करता है आप कितने दानों को डालें वरना उपर से तो आपके पॉप कॉप कॉप बन जाएंगे बट नीचे वाले पॉप नहीं होंगे तो आप देखे एक मिनट बाद अब ये फूलने लगे हैं ये एक साइन है कि अब आपके पॉप कॉप होने लगेंगे तो आप देखे ये बिल्कुल शुरू हो चुके हैं अब इसको मीडियम फ्लेम पे हम पकाएंगे हाई फ्लेम पे कभी नहीं करें वरना ये जल जाएंगे तो आप देखें बड़ी ध्यान रखें धक्कन जरूर लगाएं वरना ये सब भार निकलाएंगे और बीच पीच में आप कडाई को थोड़ा सा स्टर करें थोड़ा सा आप उसको हिलाएं वरना आपके जो पॉपकॉन है अगैन वो जलेंगे और नीचे चिपक जाएंगे तो ये करना बहुत जरूरी है अब आप ये तीन से चार मिनिट तक करें ताकि सारे कॉन पॉप हो जाएं आप देखें बिल्कुल मज़िदार लग रहे हैं बन चुके हैं हमारे सॉल्टेड पॉपकॉन ये जो हम बटर पॉपकॉन खाते हैं थीटर में ये बिल्कुल सेम है तो आप इसको जरूर ट्राइ करिएगा अब इसके बाद हम बनाएंगे चीस पॉपकॉन तो चीस पॉपकॉन के लिए मैं ले रही हूँ सेम बटर पॉपकॉन इसके अंदर हम डालेंगे चीस पाउडर ये बहुत एजिली ओनलाइन अवेलिबल है इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगी आप इ इसको अच्छे से मिक्स करें ये बिल्कुल मचेदार लगते हैं मेरे बहुत ही फेवरिट हैं चीस पॉपकॉन अगर आप चाते हैं मैं और पॉपकॉन की वराइटीज शेयर करूं तो वो भी मुझे आप जरूर बताएं तो लीजिए चटपट से पाच मिनिट में बहुत ह की सस्ते से आपके घर पे बनके तयार हो जाते हैं आपको थीटर पे इतने पैसे अब देने नहीं पड़ेंगे तो जरूर बनाएए ये दो डिलिशस फ्लेवर के बटर्ड और चीस पॉपकॉन और मुझे बताएए ये आपको कैसे लगे